इन कमाल के टेन टिप्स के साथ आप अपने घर की सारी मुश्किलों को ना बहुत ही जल्दी दूर कर देंगे। और कुछ ऐसे टिप्स भी हैं जो आप बहुत ही ज़्यादा अमेजिंगली फॉलो भी करेंगे और आपको बहुत ज़्यादा काम में आने वाले हैं। तो बढ़ते हैं हमारे सबसे पहले हैक की तरफ। सबसे पहला हैक पता है क्या है? जब भी घर में ना ओवर बर्फ़ जम जाती है, यानी कि जिन घरों में पुरानी फ्रिज है ना, जैसे कि हमारे पहले थी, तो वहाँ पर क्या होता था ना, बहुत ज़्यादा जो है फ्रिज में बर्फ़ जम जाती थी विंटर सीज़न में ज़्यादा ही, और जैसे ही ओपन करते थे तो जो बर्फ़ वाली जगह पर कुछ और नहीं रखा जाता था। तो उन फ्रिजों के लिए आज मैं हैक लेकर आई हूँ। आपको थोड़ा सा गर्म पानी लेना है और उसमें नमक डाल देना है। आप चाहें तो ना बर्फ़ के ऊपर डायरेक्ट ही नमक अप्लाई कर सकते हैं, पर बहुत जल्दी जो है वो पिघलने शुरू हो जाएगी और जो फ्रिज है ना उसमें पानी पानी हो जाएगा। तो आप ना ये हैक ट्राई कीजिएगा, नमक घोल कर और कोई भी टिश्यू पेपर या कोई क्लॉथ लेकर ना बर्फ़ के ऊपर लगाइए। धीरे धीरे जो है बर्फ़ मेल्ट होनी शुरू हो जाएगी और आपको कुछ भी एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है। बस पानी का ध्यान रखें और पानी जो है फ्रिज में एक पार्ट होता है जहाँ पानी स्टोर हो जाता है, वहाँ पर आप उसको रिमूव कर सकते हैं। ये वाला हैक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। घर में कई बार क्या होता है ना, बहुत ज़्यादा टूटी में फंगस लग जाती है या फिर नए घर में जाते हैं, जैसे कि हमारी जो पुरानी किचन थी जहाँ पर साफ सफाई अच्छे से नहीं होती थी, उस किचन का ये हाल था। तो मैंने ये वाला हैक ट्राई किया। विनेगर जो है एक लिफाफे में डालकर इसको 24 घंटे के लिए रखना है। तो यहाँ पर बहुत कुछ भी नहीं करना, बस विनेगर डालकर आपको जो है टैप के ऊपर ऐसे ही छोड़ देना है। और, और आप ना देखेंगे कि जब आप इसको 12 घंटे के बाद उतारेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा जो है बढ़िया तरीके से साफ़ चुका हो चुका होगा। फिर आप क्या करेंगे, इसको 12 घंटे के लिए फिर से छोड़ देंगे और ये जो ऊपर ग्रीन ग्रीन है बहुत ईजिली निकल जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं, पहले ऐसा था और उसके बाद 12 घंटे के बाद ऐसा हो गया है। और इसको आप दो से तीन दिन छोड़ देंगे ना तो ये ग्रीन जो है पार्ट वो ईज़िली और भी ज़्यादा जल्दी रिमूव हो जाएगा। तो एक दिन के बाद फिर से मैंने इसको ऐसे ही लगाकर छोड़ दिया, यानी कि बारह घंटे और। तो उसके बाद अब आप देखेंगे कि अब मुझे कुछ भी एक्स्ट्रा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, बस स्टील स्क्रबर से ना इसका ग्रीन पार्ट है वो निकाल दूंगी और बहुत ईजीली जो है टैप क्लीन हो जाएगी। इसको जो है आपको बदलने की भी ज़रूरत नहीं है, आपका खर्चा बचेगा। और ये देखिए बहुत ईजीली जो है ये पानी के हार्ड वाटर स्टेन कहते हैं इसको, ये स्टेन गायब हो जाएंगे। जहाँ पर भी आपको लगे ना ऐसा जो हार्ड वाटर स्टेन है, आप विनेगर का ऐसा इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके बाद टैप हो चाहे कोई भी, जैसे कि शावर के पास भी ऐसा स्टेन रहता है तो आप उसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। बहुत इजीली निकल रहा है, स्टील स्क्रबर मैं साथ में नहीं लेकर आई थी तो बहुत ईजिली वो इससे साफ़ हो जाएगा। आप ये ट्राई करके मुझे ज़रूर बताएं कि कैसा लगा, और अगर आपके घर में ऐसे हार्ड स्टेन थे तो आप उनको कैसे रिमूव करते थे।
ये वाला थोड़ा हैक ना मुझे डिफरेंट लगा और मैं पहले इससे बहुत बार मैंने जो मेटल की चूड़ियाँ होती हैं ना उसको सही किया है। थोड़ा सा अलग सा हैक है तो पहले मैंने शेयर नहीं किया, पर मैंने सोचा आज आपके साथ शेयर कर ही दूँ। पहले तो आपको देख लेना है कि मेटल की जो चूड़ियाँ हैं वो कितनी आपको लगता है कि टेढ़ी मेढ़ी हैं। बहुत ज़्यादा कई बार टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं और अगर ज़्यादा क्वांटिटी हो तो एक एक चूड़ी को आपको हाथ में रखते हुए ना उसको गोलाई में लाना थोड़ा सा मुश्किल काम हो जाता है। तो आप ये वाला हैक ट्राई कीजिएगा। मैंने इसे बहुत बार जो है मेटल की स्पेशली चूड़ियों को बिल्कुल सही किया है। पहले तो आपको ना चूड़ियों को एक साइज़ में लगा देना है, ओवर नहीं करना है। जैसे कि जितनी मैंने डाली है ना इसमें छः से सात उतनी ही डाल देनी है और आप ना ऐसे ही इसको दबाकर इसको गोल करने की कोशिश करना। अगर नहीं होता है ना तब आप क्या करेंगे, ये वाला हैक ज़रूर ट्राई करेंगे। अब मैं यहाँ पर जो है चूड़ियाँ लगा देती हूँ। उसके बाद जो है हमें बस अपनी जो मिक्सी जार है ना उसको करना है हमें चालू। ये जो चूड़ियाँ पहले तो घूम रही थी उसके बाद फेंकनी शुरू हो गई ना, इससे क्या हुआ है ना, ये जो चूड़ियाँ बिल्कुल गोलाई में आ चुकी हैं। जब ये चूड़ियाँ नीचे गिरने लग जाएंगी मतलब कि गोल होकर नीचे गिर रही हैं। ट्राई आउट ज़रूर कीजिएगा, मैंने बहुत बार इसको अप्लाई किया है और मुझे बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिले हैं। नेक्स्ट हैक है हमारा वही दालों से रिलेटेड। दालों को स्टोर करने के लिए आप बहुत ज़्यादा जो है काम करते हैं, कभी तेज़ पत्ता रखते हैं, कभी कुछ रखते हैं। मैं भी डिफरेंट डिफरेंट हैक आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। जैसे कि मैंने कल वाले जो टिप में बताया था कि आप इसमें जो है सरसों का तेल डाल सकते हैं, तो ये वाला हैक जो है ना आप ट्राई करिए। इससे क्या आपको ना तेल वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि कई बार क्या होता है ना कुछ घरों में नहीं इसको अच्छा समझा जाता है कि सरसों के तेल को डालें। अच्छा जैसे मम्मियाँ कहती हैं या बच्चे कहते हैं ये क्या कर दिया, तो आप उन चीज़ों से इनको बचा सकते हैं। तो आप इसको ना थोड़ी देर के लिए बस रोस्ट करेंगे, बिल्कुल भी इनका कलर चेंज नहीं करेंगे और बिल्कुल ठंडा होने के बाद स्टोर कर लेंगे। ये जो है ना हमारा best out of waste hack है, बहुत ही बढ़िया लगता है। मैंने बहुत बार इसमें चाय बनाकर पी है। सिर्फ एक जो है कप चाय बनती है और जो भी नारियल के गुण होते हैं ना हमारी चाय में आ जाते हैं। इतनी ज़्यादा पौष्टिक बनती है ना स्टील जो एलुमिनियम के बर्तनों से तो ज़्यादा ही बढ़िया बनती है। जब अपने लिए चाय बनानी होती है तो इसको मैं ज़रूर ट्राई करती हूँ। आप भी ना जब भी नारियल घर पर लेकर आएँ उसको बीच में से कट कर लीजिए और इसमें चाय बनाकर एक बार पी कर देखिए, आपको ना एक बहुत ही अलग सा टेस्ट आएगा। जैसे ना एक गाढ़ी गाढ़ी चाय बनती है और मिल्क पाउडर वाली स्पेशली चाय ना कई बार गाढ़ी बनती है, हमें हमें पीने का मन करता है। बिल्कुल बिना मिल्क पाउडर के आप कोकोनट के शेल में बनाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चाय बनेगी, मेरी गारंटी है। ट्राई आउट ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने ना चाय बना ली है और इसको ना हम यहाँ पर छान लेते हैं। तो देखिए कलर भी कितना ज़्यादा बढ़िया आया है। बस आपको ना एक ही कप चाय यहाँ पर बनेगी, बहुत ज़्यादा अमाउंट में नहीं बनेगी चाय।
नेक्स्ट है कि हमारा स्पैचुला से रिलेटेड क्लीनिंग प्रोसेस में इसको साफ़ करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज मैं इसका ना क्लीनिंग टिप लेकर आई हूँ, आपको ये फॉलो कर लेना है। जब भी घर पर आप बहुत ज़्यादा स्पैचुलास यूज़ करते हैं तो उनको साफ़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर स्पैचुलास मैंने निकाले हैं सिलिकॉन वाले, और वुडन भी आप इसे साफ़ कर सकते हैं, बस प्लास्टिक इससे अवॉइड करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म पानी में अगर आप प्लास्टिक डालते हैं तो थोड़ी मेल्ट हो सकती है। हल्के गर्म पानी में तो उसको साफ़ करना ईजी टास्क है। विनेगर में बेकिंग सोडा डाल करना अच्छे से सारी जगह पर इसको हम रगड़ लेंगे। ये जो सिलिकॉन का ब्रश आता है ना, इसमें स्पेशली जो है ऑयल नहीं जाता है जब आप विम लिक्विड से या विम बार से इसको साफ़ करते हैं तो इस प्रोसेस से ना इसमें से जो भी गंदगी होगी, ऑयलिंग होगी, वो सारी रिमूव हो जाएगी। और यहाँ पर देखिए मैं ब्रश का ही इस्तेमाल कर रही हूँ और ब्रश में सारी चीज़ें जो है हट जाएंगी और जो भी बैक्टीरिया सिलिकॉन में ऑयलीनेस रहता है और इसका कलर चेंज हो जाता है, बेकिंग सोडा विनेगर के कारण ना इनका कलर बिल्कुल ठीक रहेगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे गरम गरम पानी। बस यही करना है, जो भी बर्तन आपने लगाया हुआ है, और धोने के बाद इसको सुखा कर स्टोर कर लेंगे। नेक्स्ट है कि हमारा जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी, घर पर कई बार सूप वाले कुछ चम्मच बच जाते हैं, तो सूप वाले चम्मच में ना क्वांटिटी में बहुत बढ़िया से आप जैसे एक टेबल स्पून कहते हैं ना, जैसे हम रेसिपीज़ में सुनते हैं एक टेबल स्पून लगेगा, तो ये जो सूप वाले चम्मच होते हैं ना, ये एक टेबल स्पून ही होते हैं। और ये देखिए कितनी मात्रा में चीनी, दाल आप इसमें से निकाल सकते हैं। जो एसेंशियल चीज़ें होती हैं जैसे कि चाय पत्ती हो गई और ज़ीरा हो गया और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो आप चाहते हैं कि थोड़ी डीपली आप उनको निकाल पाए, तो आप ये सूप वाले चम्मचों का यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास स्पेयर पड़ा हो। नेक्स्ट हैक भी हमारा बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जैम की जब भी बोतल लेकर आते हैं और उसको अप्लाई करते हैं हम ब्रेड पर, तो क्या होता है ना, ऐसे एक टिक्की सी बाहर निकलती है। तो जब भी आप नई मार्केट से जैम वाली बोतल लेकर आए ना, तो ये मेरे वाला हैक ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इससे ना लिक्विड ही थोड़ा सा जैम हो जाता है और जितना अप्लाई करना चाहते हैं ना, एक स्मूथ लेयर आप ना अप्लाई कर पाएंगे ब्रेड के ऊपर। बस ना आपको कुछ इसको किसी भी चीज़ से क्रश कर लेना है, फोक की हेल्प से बहुत ईजीली हो जाएगा, बहुत ही बढ़िया तरीके से ये क्रश हो जाएगा। अभी मैं आपको ना दिखाती हूँ, इस ये थोड़ा सा लिक्विड ही हो चुका है और आप इसको बहुत ईजीली अप्लाई कर सकते हैं। थोड़ा सा और करेंगे तो ये देखिए कितना बढ़िया तरीके से ये आप ब्रेड पर लगाएंगे ना तो एक स्मूथ लेयर आप लगा पाएंगे। आप ये हैक ना पीनट बटर पर भी अप्लाई कर सकते हैं। पीनट बटर की भी एक लेयर ना थोड़ी सी मुझे स्टिकी लगती है, तो उसको भी आप डैप टैप वॉशअप में कीजिए, नहीं तो वो हैक भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। नेक्स्ट है कि हमारा पता है क्या दूध से रिलेटेड कई बार क्या होता है ना, दूध कम पड़ जाता है जब भी घर पर मेहमान आते हैं, तो मैं क्या करती हूँ ना, एक सेपरेट एक ऐसे स्टील के बर्तन में ना दूध को अलग से रख देती हूँ और जो पतीला होता है उसमें तो अलग पड़ा ही रहता है। हम क्या करते हैं, दूध वगैरह का बहुत ज़्यादा कई बार इस्तेमाल करते हैं, बच्चों को देना होता है, चाय वगैरह बनानी होती है, पर जब घर पर मेहमान आ जाते हैं तो दूध ख़त्म हो जाता है। तो आप ऐसे ना छोटी छोटी बचतें कर सकते हैं, साइड में चीज़ें ना अमाउंट में निकाल कर रख सकते हैं। तो ऐसा होता है कि हम वो चीज़ें जो बची हुई होती हैं उनको कम इस्तेमाल करते हो, हमारे लिए बची रह जाती हैं। बाद में आप इसका दही भी लगा सकते हैं अगर स्पेयर बच जाए। लास्ट है कि हमारा बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी खीर बनाने से रिलेटेड। खीर कई बार क्या होता है ना, जैसे हम मार्केट वाली खीर बनाना चाहते हैं पर पतली पतली सी खीर बनती है और दूध जो है हमें ना हमेशा जो इसमें गाढ़ा दूध इस्तेमाल करना चाहिए। मलाई डाल सकते हैं तो वो डालिए, नहीं तो इससे बढ़िया हैक पता है क्या, आप इसमें जो है रोस्टेड सूजी डाल दीजिए। कच्ची सूजी मत डालिएगा, रोस्टेड डालिएगा और हल्की सी रोस्ट की हुई, अब बहुत ज़्यादा उसका कलर भी मत चेंज कीजिएगा। और उसके बाद जो खीर बनेगी ना बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी और बिल्कुल मार्केट जैसी बनेगी। कोई मिल्क पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मिल्क पाउडर सभी के घर में अवेलेबल नहीं होता है, पर सूजी सभी के घर में अवेलेबल होती है, सभी हलवा खाने के शौकीन जो होते हैं। तो खीर में इसे डालिए और बहुत ही बढ़िया से खीर बनाइए। तो आज के सारे हैक्स में से आपका फेवरेट वाला कौन सा है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। लाइक कीजिएगा वीडियो को, शेयर कीजिएगा चैनल को। Thank you for watching.